नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तों आज हम बात करेंगे हनुमान जी के विशेश मंतर की जो व्यक्ती की मनकामना पल भर में पूरी कर देता है इस खास मंतर का जिक्र शास्त्रों में भी मिलता है अनेक रिशी मुनी इसी मंतर के जाप से विशेश शक्तियों की प्राप्ती करते थे खास कर मंगलवार के दिन कभी भी यदि आप इस मंतर का जाप करते हैं विशेश कर सुबे को तो आप देखेंगे आपकी हर इच्छा पूरी होती है इसके साथ ही साथ आपकी दुख तकलीफ हनुमान जी दूर कर देते हैं दोस्तो कल्यूग में हनुमान जी को अजय अमर देवता माना गया है यह बरदान खुद माता सीता स्वेम भगवाँ शीरी राम जी ने हनुमान जी को दिया था आज भी कल्यूग में हनुमान जी मौजूद है तथा अपने भगतों के बुलाने पर उनके हर दुखों को दूर करने के लिए तुरंट पहुच जाते हैं सभी देवताओं की तुलना में हनुमान जी की यदी पूजा आप करते हैं तो उनकी जो पूजा है उसका फल अन्ने देवतों की अपेक्षा आपको बहुत ही जल देखने को मिलता है हनुमान जी को संकत मोचक बताया गया है यदी कोई भी परिशानी आपको है बल हनुमान जी का इस मंत्र का जाप यदि आप करते हैं तो निश्चित ही आपकी हर बांधा दूर हो जाती है मंगलवार का दिन इस हनुमान मंत्र के जाप के लिए काफी विशेश माना गया है दोस्तो ये उपाई बहुत ही सरल है आपको हनुमान जी की प्रतिमा के समक्ष आपको एक सरसो के तेल का दिपक जला लेना है और अब आप हनुमान चालिसा का एक पाठ कर ले इसके पश्चात हनुमान जी के इस मंत्र को आपको बोलना है मंत्र है ओम हम हनुमते रुद्रात्म काए हम फट इस मंत्र का जाप केवल आपको 108 बार करना है जब ये मंत्र पूर्ण हो जाए तो इसके बाद आपको मन में जो भी आपकी मनुकामना है उसे हनुमान जी को बोल दे दोस्तो इस उपाय का प्रभाव आप कुछ ही घंटों में देख सकते हैं क्योंकि हनुमान जी का ये मंत्र काफी दिव्य माना गया है तो दोस्तो अगर आप हनुमान जी के सच्चे भक्त हैं तो कॉमेंट में जै श्रीराम अवश्य लिखे और उमीद है आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी होगी अगर जानकारी अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को जरूर सिस्क्राइब करें धन्यवाद